हेलो गाइस, मेरे YouTube channel Pooja with education में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ मैथ का इम्पोर्टेंट सेशन, रेलगाड़ी एवं समय, टाइम एंड ट्रेन का पार्ट फाइव। तो पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री और पार्ट फोर मैंने आपको कवर करा चुकी हूँ। तो गाइस आप प्लेलिस्ट में आप जाकर देख सकते हैं। तो मैंने उसमें टॉपिक वाइज कवर कराई हूँ। तो गाइस जितने भी स्टूडेंट ऑल एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप सभी के पास वीडियो की नोटिफिकेशन समय-समय पर मिलती रहे। तो गाइस सेशन को करते हैं स्टार्ट। फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा। तो गाइस इसमें प्रीवियस वाले क्वेश्चन को भी मैं कवर कराऊंगी, तो ध्यान से समझिएगा और कॉपी में नोट करते हुए चलिएगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा। तो ये है टाइम एंड ट्रेन का पार्ट फाइव के। तो फर्स्ट क्वेश्चन, एक 260 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी 120 मीटर पुल से 19 सेकंड में गुजर जाती है तो रेलगाड़ी की गति क्या है? ये question NTPC CGL railway में पूछा गया क्वेश्चन है। ओके, तो क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो इजी सा क्वेश्चन है, इसको आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो इसमें क्या करना है, तो इसमें क्या लगेगी, चाल बराबर दूरी बटा समय। ओके, तो चाल बराबर दूरी बटा समय। ओके, तो इसमें क्या करना है, 200 मीटर सॉरी 260 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी 120 मीटर पुल से एक उन्नीस सेकेंड में गुजर जाती है। ओके, तो 19 सेकेंड में गुजर जाती है। तो इसमें क्या करेंगे हम, 260 दिया है के, तो इसमें हम क्या कर लेंगे, दोनों को प्लस करेंगे। तो इसमें दोनों को प्लस कर लेंगे तो इसमें कितना जाएगा, 260 मीटर और प्लस करेंगे तो 120 मीटर और मीटर, तो 260 मीटर लंबी रेलगाड़ी और दो एक सौ बीस मीटर पुल के। तो इसमें क्या करेंगे, इनको ऐड कर लेंगे। तो इसमें कितना आ जाएगा, 380 मीटर के तो 380 मीटर आ जाएगा और बट्टे में हम क्या रखेंगे, 19 सेकेंड। तो 19 से हम इसमें भाग दे देंगे तो 380 कट जाएगा 19 से, तो कितने बार में कट जाएगा, 20। तो ये किसमें आ जाएगा, मीटर सेकेंड में। ओके, तो 20 मीटर सेकेंड में आ जाएगा। तो इसमें हम क्या करेंगे, 20 मीटर सेकेंड में है और गुणा हम इसमें किससे करेंगे, अठारह बटा पाँच से गुणा कर लेंगे। ओके, तो इसमें 20 कट जाएगा पाँच से, कितने बार में कट जाएगा, चार बार में। ओके, तो चार इंटू अठारह करेंगे तो इसमें कितना आ जाएगा, बहत्तर किलोमीटर घंटा। ओके, तो यही इसका राइट आंसर बनेगा। तो ऑप्शन में सी नंबर इसका राइट आंसर बन जाएगा। ये question N T P C, C G L और रेलवे में पूछा गया क्वेश्चन है। ओके, तो बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको आप ध्यान से समझिएगा और कॉपी में नोट करते हुए चलिएगा। तो इसमें हमने क्या किए, इसकी चाल बराबर दूरी बटा समय होता है और इसमें हमने 260 मीटर लंबी रेलगाड़ी और 120 मीटर पुल को हमने क्या किए, प्लस कर लिए, तो आ जाएगा इसमें 380 मीटर और बटे में 19 सेकेंड रखेंगे तो इसमें डिवाइड कर लेंगे, कितने बार में कट जाएगा, 20 मीटर सेकेंड में आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पे मी, मीटर सेकेंड में है तो हम क्या करेंगे, अठारह बटा पाँच से गुणा कर लेंगे, 20 कट जाएगा पाँच से चार बार में और अठारह इंटू चार करेंगे तो जाएगा बहत्तर किलोमीटर घंटा में। ओके, तो इसमें रेलगाड़ी की गति क्या है, तो बहत्तर किलोमीटर घंटा होगी। ओके, इतना क्लियर हुआ सभी को, तो उम्मीद करती हूँ ये क्वेश्चन आप सभी को समझ में आ गया होगा। तो नोट कर लीजिए, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में ज़रूर देखने को मिलते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, दो रेलगाड़ी 1200 मीटर तथा 1800 मीटर लंबी है, जिनकी चाल क्रमशः 30 मीटर सेकेंड तथा 10 मीटर सेकेंड है, एक ही दिशा में दौड़ रही है, तो कितने समय में एक दूसरे को पार करेगी। के तो इजी सा क्वेश्चन है, इसको आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो इसमें क्या करना है, तो दो रेलगाड़ी के, तो एक रेलगाड़ी ये है जो कि कितना, इसमें 30 मीटर सेकेंड है के, तो 30 मीटर सेकेंड है और ये कितना 1200 मीटर के, तो 1200 मीटर। और सेकंड रेलगाड़ी है ये जो कि कितना 10 मीटर सेकेंड के, तो 10 मीटर सेकेंड है और एक ही दिशा में दौड़ रही है। तो ये दोनों ट्रेनें एक ही दिशा में दौड़ रही हैं के, और ये कितना है 1800 मीटर, तो दोनों ट्रेनें एक ही दिशा में दौड़ रही हैं के। तो इसमें क्या करना है, इसका चालों का अंतर के, तो चालों का अंतर इसमें क्या होगा, 30 मीटर सेकेंड और 10 मीटर सेकेंड। तो हम इसमें क्या करेंगे, चालों का अंतर करेंगे के, तो इसमें 30 माइनस दस बराबर कितना हो जाएगा इसमें 20 मीटर सेकेंड के, तो 20 मीटर सेकेंड आ जाएगा इसका चालों का अंतर। तो इसमें हम मीटर सेकेंड वाले को हम माइनस करेंगे इनका अंतर, तो कितना जाएगा इसमें 20 मीटर सेकेंड। आगे इसमें क्या करना है, तो एक इम्पोर्टेंट बात इसमें ये है कि इसमें हमने मीटर सेकेंड ये वाले को चालों का अंतर किए हैं और इसमें हम क्या करेंगे मीटर, तो इसमें 1200 मीटर और 1800 मीटर दिया है, तो इसमें हम क्या कर लेंगे, इसका दूरी बराबर, तो इसमें 1200 प्लस 1800 करेंगे के, तो इसमें हम प्लस करेंगे और इसमें चालों का अंतर, ये इम्पोर्टेंट बात आपको ध्यान में रखना है। तो देखिए इसमें 1200 प्लस 1800 तो कितना आ जाएगा इसमें 3000 के, तो 3000 आ जाएगा। तो इसमें इसका टाइम समय क्या होगा, तो इसमें 3000 बटे में क्या रखेंगे 20 रखेंगे, तो एक जीरो से तो एक जीरो कैंसिल, 300 कट जाएगा दो से, कितने बार में कट जाएगा ये 150 के, तो ये एक दूसरे को पार करेगी, तो एक दूसरे को कितने समय में पार कर लेगी 150 के, तो 150 सेकेंड, 150 सेकेंड में पार कर लेगी। ओके, तो उम्मीद करती हूँ ये क्वेश्चन आप सभी को समझ में आ गया होगा। तो इसमें हमने क्या किए, इसका चालों का अंतर किए तो जाएगा तीस माइनस दस तो जाएगा बीस मीटर सेकेंड में आ जाएगा। और इम्पोर्टेंट वाली बात ये है, हमने मीटर सेकंड वाले को हमने क्या किए, इसका चालों का अंतर माइनस किए और इसमें हम क्या करेंगे, इसका 1200 मीटर और 1800 मीटर जो लंबी है ट्रेन, जो कि हम इसको क्या करेंगे, प्लस करेंगे। तो इसकी दूरी क्या होगी, 1200 प्लस 1800 तो 3000 हो जाएगा। ओके, और इसका हम टाइम निकालेंगे, 3000 बटे में क्या रखेंगे, 20, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, तो 300 कट जाएगा दो से 150 सेकेंड। ओके, तो इसमें कितने समय में एक दूसरे को पार करेगी, तो 150 सेकेंड में पार करेगी। उम्मीद करती हूँ ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, तो नोट कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, एक ट्रेन तीन सही एक बटा दो तक चालीस किलोमीटर घंटा की औसत चाल से चलती है और फिर दो सही एक बटा दो तक साठ किलोमीटर घंटा की चाल से चलती है, तो ट्रेन पूरे छः घंटे में कितनी दूरी तय करती है? ये क्वेश्चन एसएससी जीडी 2021 में पूछा गया क्वेश्चन है। ओके, तो ध्यान से समझिएगा। तो इसमें क्या करना है, इसमें बटे वाला क्वेश्चन है। ओके, तो इसमें हम क्या करेंगे, जो 40 किलोमीटर घंटा की औसत चाल से चलती है, तो इसमें क्या करेंगे, जो एक घंटे में 40 किलोमीटर घंटा की चाल से चलती है और तो इसमें एक घंटे में 40 किलोमीटर घंटा की चाल चल रही है और तीन घंटे, तो तीन घंटे में कितना चलेगी, 120 किलोमीटर। ओके, तो इसमें हम क्या करेंगे, प्लस करेंगे। ओके, आगे इसमें क्या दिया है, तो आधे घंटे, आधा घंटा में कितना चलेगी, तो 40 का आधा करेंगे, 20 किलोमीटर चलेगी। के प्लस, और फिर इसमें दो सही एक बटा दो, तक 60 किलोमीटर घंटा की चाल से चलती है। तो इसमें हम क्या करेंगे, ये एक घंटे में 60 किलोमीटर घंटा की चाल से चलती है तो इसमें दो घंटे में कितना चलेगी? तो दो घंटे में ये 120 किलोमीटर चलेगी। ओके, तो 120 मीटर चलेगी। आगे इसमें आधा घंटा, तो एक बटा दो, तो आधा घंटा में ये कितना चलेगी? ओके, तो साठ का हम आधा कर लेंगे तो कितना जाएगा इसमें तीस। ओके, इतना क्लियर हुआ सभी को। तो इसमें हमने क्या किए, एक घंटे में ये चालीस किलोमीटर घंटा की चाल से चलती है, तो इसमें तीन घंटे में कितना चलेगी? तीन घंटे में एक सौ बीस किलोमीटर चलेगी। प्लस करेंगे इसमें और आधा घंटा, आधा घंटा में कितना चलेगी, तो इसका हम आधा कर लेंगे चालीस का, तो बीस किलोमीटर चलेगी। प्लस और इसमें एक घंटे में साठ किलोमीटर चलती है तो दो घंटे में कितना चलेगी, एक सौ बीस किलोमीटर। प्लस करेंगे और आधा घंटा में इसका हम साठ का क्या कर लेंगे आधा, तो ये तीस किलोमीटर होगा। ओके, अब इसमें हम क्या करेंगे, ट्रेन पूरे छः घंटे में कितनी दूरी तय करती है, तो इसको हम क्या करेंगे तीन और दो, तो इसमें कितना हो जाएगा पाँच के और छः, आधा और आधा इनको प्लस करेंगे हम तो कितना हो जाएगा छः घंटे। तो इसमें भी छः घंटे का पूछ रहा है, तो इसमें हम क्या कर लेंगे एक सौ बीस प्लस करेंगे इसमें एक सौ बीस प्लस बीस करेंगे तो एक सौ चालीस होगा, और एक सौ चालीस प्लस एक सौ बीस करेंगे तो इसमें कितना जाएगा दो सौ साठ के दो सौ साठ प्लस तीस करेंगे तो इसमें कितना आ जाएगा दो सौ नब्बे किलोमीटर के। तो दो सौ नब्बे किलोमीटर इसका राइट आंसर बनेगा। ऑप्शन में ए नंबर इसका राइट आंसर बन जाएगा। ये क्वेश्चन एसएससी जीडी 2021 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो इसमें ट्रेन पूरे छः घंटे में कितनी दूरी तय करती है, तो 290 किलोमीटर की दूरी तय करती है। ओके, उम्मीद करती हूँ ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। तो इसमें हमने क्या किए, 40 किलोमीटर घंटा की चाल से चलती है तो एक घंटे में कितना चलेगी 120, और तीन घंटे में कितना चलेगी 20 किलोमीटर। ओके, तो इसमें तीन घंटे में एक सौ चालीस सॉरी एक सौ बीस चलती है, तो इसमें आधा घंटा में इसका आधा करेंगे तो कितना चलेगी आधा घंटा में बीस।
और एक घंटे में कितना चलती है? 120 किलोमीटर। और दो घंटे में कितना चलेगी ये? सॉरी, एक घंटे में 60 किलोमीटर चलती है और दो घंटे में 120 किलोमीटर चलेगी और आधा घंटा में 30 किलोमीटर चलेगी। तो इनको हम ऐड करेंगे 290 किलोमीटर की दूरी तय करती है। ओके, इतना क्लियर हुआ सभी को? तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, एक ट्रेन दिल्ली से देहरादून तक 120 किलोमीटर घंटा की चाल से और देहरादून से दिल्ली तक 130 किलोमीटर घंटे की चाल से यात्रा करती है, तो पूरी यात्रा के दौरान औसत चाल क्या है? ये क्वेश्चन एसएससी जीडी 2023 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो पिछला वाले क्वेश्चन में 2021 में पूछा गया था और ये क्वेश्चन 2023 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो इजी सा क्वेश्चन है, इसको आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए इसमें क्या करना है, फिगर द्वारा आपको मैं समझाऊंगी। तो इसमें क्या करना है, एक ट्रेन के तो दिल्ली से ये दिल्ली से कितना देहरादून, तो देहरादून 120 किलोमीटर घंटा की चाल से यात्रा करती है। तो ये जा रही है 120 किलोमीटर घंटा की चाल से और ये वापस आ रही है देहरादून से दिल्ली तक। तो इसमें देहरादून से दिल्ली तक 130 किलोमीटर घंटा की चाल से यात्रा करती है। ओके, तो जा रही है और आ रही है। ओके, दिल्ली से देहरादून तक 120 किलोमीटर की यात्रा कर रही है और देहरादून से दिल्ली तक तो इसमें 130 किलोमीटर घंटा की यात्रा करती है। तो पूरी यात्रा के दौरान औसत चाल क्या है? के तो इसकी औसत चाल बराबर तो इसमें 120 किलोमीटर घंटा की चाल और 130 किलोमीटर घंटा की चाल, तो एक जा रही है और एक वापस आ रही है। के तो दो क्रिया हो रही है इसमें, तो हम दो इंटू एक सौ बीस रखेंगे इंटू एक सौ तीस के, और बटे में हम क्या करेंगे 120 प्लस 130 प्लस करेंगे इसमें, तो इसमें क्या कर लेंगे गुणा कर लेंगे, तो दो और 120 और 130 तीनों का हम मल्टीप्लाई कर लेंगे तो कितना जाएगा इकतीस हज़ार दो सौ और बटे में तो 120 प्लस 130 इसको हम प्लस कर लेंगे तो इसमें कितना जाएगा 250 के, तो इसमें भाग देंगे डिवाइड कर लेंगे तो इसमें एक जीरो से तो एक जीरो कैंसिल, तो इसमें कितना? ये कट जाएगा पच्चीस से, कितने बार में कट जाएगा? एक सौ चौबीस पॉइंट आठ। एक सौ चौबीस पॉइंट आठ बार में कटेगा तो इसका आंसर बन जाएगा एक सौ चौबीस पॉइंट आठ किलोमीटर। के तो यही इसका राइट आंसर होगा। के तो उम्मीद करती हूँ ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। ऑप्शन में ए नंबर इसका राइट आंसर बनेगा। ये क्वेश्चन एसएससी जीडी 2023 में पूछा गया क्वेश्चन है। ओके तो फिर से समझाती हूँ। तो देखिए इसमें क्या करना है। तो इसमें फिगर द्वारा आपको मैंने समझाई हूँ, पर एग्ज़ाम में ऐसे नहीं करना है। तो इसमें इसकी औसत चाल पूछा है ना, तो इसमें एग्ज़ाम में क्या करेंगे, इसका एक जा रहा है और एक वापस आ रहा है, तो दो क्रिया हो रही है ना इसमें, तो इसकी औसत चाल दो इंटू एक सौ बीस रखेंगे और एक सौ तीस रखेंगे, तो इसमें गुणा करेंगे और प्लस करेंगे, एक सौ बीस प्लस एक सौ तीस, तो इसमें तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो इकतीस हज़ार दो सौ आ जाएगा और बटे में इनका प्लस करेंगे तो दो सौ पचास आ जाएगा। ओके, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा तो इसमें इकतीस और बीस कट जाएगा कितने से, पच्चीस से कितने बार में कट जाएगा, एक सौ चौबीस पॉइंट आठ, तो इसका एक सौ चौबीस पॉइंट इसका राइट आंसर बन जाएगा। तो ऑप्शन में ए नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओके, तो उम्मीद करती हूँ ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। तो नोट कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, एक रेलगाड़ी 70 किलोमीटर घंटा की चाल से पाँच घंटे तक चलती है और स्टेशन ए पर रुकती है। इसके बाद रेलगाड़ी स्टेशन ए से निकलकर छियासठ किलोमीटर घंटा की चाल से तीन घंटे चलकर स्टेशन बी पर पहुंचती है। रेलगाड़ी द्वारा तय की गई कुल दूरी ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन एसएससी जीडी 2021 में पूछा गया क्वेश्चन है। ओके, तो क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो इसमें क्या करना है, तो इसमें दिया है और स्टेशन ए पर रुकती है, तो इसमें स्टेशन से स्टार्ट होती है तो ये कहाँ तक जाती है, ए स्टेशन ए पर रुकती है, तो ये स्टेशन ए पर रुकती है। तो इसमें यहाँ से स्टार्ट होती है तो ये स्टेशन ए पर रुकती है। ओके, और एक रेलगाड़ी इसमें कितना दिया है इसका, सत्तर किलोमीटर घंटा की चाल से पाँच घंटे तक चलती है। ओके, तो पाँच घंटे तक चलती है ये। ओके, इतना क्लियर हुआ सभी को। आगे इसमें क्या पूछा है, इसके बाद रेलगाड़ी स्टेशन से ए से निकलकर, तो ये स्टेशन ए से निकलकर कितना इसमें कितना दिया है, छियासठ किलोमीटर घंटा की चाल से तीन घंटे चलकर स्टेशन बी पर पहुंचती है। तो ये स्टेशन बी पर पहुंचती है। कि इतना सभी को समझ में आया। तो इसमें यहाँ से स्टार्ट होती है तो स्टेशन ए में रुकती है और स्टेशन ए से निकलकर स्टेशन बी पर पहुंचती है। ओके, तो ये कितना है, तीन घंटे। इतना क्लियर हुआ। आगे इसमें क्या करना है, तो इसमें दिया है इसका सत्तर किलोमीटर घंटा की चाल और इसमें छियासठ किलोमीटर घंटा की चाल। तो ये इसमें तय की गई दूरी के, तो इसमें दोनों की तय की गई दूरी इसमें क्या होगी, दोनों की दूरी तो इसमें क्या हो जाएगी, करना है 350 किलोमीटर घंटा और एक सौ अंठानवे किलोमीटर घंटा दोनों को हम प्लस करेंगे। तो इसमें दोनों को प्लस करेंगे तो कितना आ जाएगा इसमें आठ और नौ और पाँच कितना हो जाएगा चौदह, चौदह का चार, एक बचा तीन और एक, चार और एक पाँच। तो इसमें कितना आ जाएगा पाँच सौ अड़तालीस किलोमीटर घंटा। के तो यही इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन में ए नंबर इसका राइट आंसर बन जाएगा। ओके, तो उम्मीद करती हूँ ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। तो ये क्वेश्चन एसएससी जीडी 2021 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो इसमें हमने क्या किए, ये यहाँ से स्टार्ट हुई तो कहाँ जाकर रुकी, स्टेशन ए पर रुकती है के, और स्टेशन रेलगाड़ी स्टेशन ए से निकलकर तो ये कितना बी पर पहुंचती है के, तो ये बी पर पहुंचती है तो ये कितना तीन घंटे और ये पाँच घंटे। तो इसमें दोनों की टोटल दूरी, तो इसमें टोटल दूरी इसकी क्या हो जाएगी, इसमें सत्तर इंटू पाँच करेंगे तीन सौ पचास किलोमीटर होगा और छियासठ किलोमीटर और तीन घंटे इसमें करेंगे तो एक सौ अंठानवे किलोमीटर घंटा होगा। तो दोनों को हम ऐड करेंगे तो इसकी कुल दूरी, कुल दूरी क्या निकल कर आ जाएगी पाँच सौ अड़तालीस किलोमीटर। ओके, तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा 150 मीटर लंबी रेलगाड़ी चौवन किलोमीटर घंटा की चाल से जा रही है। उसके सामने से 100 मीटर लंबी रेलगाड़ी 36 किलोमीटर घंटा की चाल से आ रही है। तो बताओ वो दोनों एक दूसरे को कितने समय में पार करेगी? ओके तो क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो इसमें क्या करना है, इसको मैं फिगर द्वारा आपको समझाऊंगी। तो इसमें क्या करना है, ये एक लंबी एक ट्रेन है के, तो ये कितना है 150 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी है, तो ये चौवन किलोमीटर घंटा की चाल से जा रही है, तो ये जा रही है। और इधर से एक लंबी रेलगाड़ी 100 मीटर के, तो 100 मीटर में एक लंबी रेलगाड़ी 36 किलोमीटर घंटे की चाल से आ रही है। ये जा रही है और ये वापस आ रही है, तो इसमें जा रही है और आ रही है, तो हम इसमें क्या करेंगे, प्लस करेंगे। और समान एक दिशा में जाएगी ट्रेन तो उसमें हम क्या करेंगे, प्लस करेंगे। तो इसमें आ रही है और जा रही है तो इसमें प्लस करेंगे। तो इसमें हम क्या कर लेंगे, 150 मीटर प्लस 100 मीटर बराबर, तो इसमें 150 और 100 को हम क्या कर लेंगे, प्लस कर लेंगे। तो इसमें कितना आ जाएगा, 250 के, तो इसमें कितना आ जाएगा, 250 मीटर के। तो इतना सभी को समझ में आया। आगे इसमें क्या करना है, तो इसमें क्या करेंगे, तो इसमें चौवन किलोमीटर घंटा की चाल और छत्तीस किलोमीटर घंटा की चाल दिया है ओके। तो इसमें हम क्या कर लेंगे, इन दोनों को क्या करेंगे, प्लस कर लेंगे ओके। तो इसमें कितना जाएगा, नब्बे इंटू, तो इसमें हम क्या करेंगे, पाँच बटा अठारह से गुणा कर लेंगे। तो पाँच बटा अठारह से हम गुणा करेंगे तो इसमें कितना आ जाएगा, नब्बे कट जाएगा अठारह से पाँच बार में, पाँच इंटू पाँच करेंगे तो इसमें कितना आ जाएगा, पच्चीस सेकेंड के। तो ये पच्चीस सेकेंड आ जाएगा। आगे इसमें हम क्या करेंगे, तो इसमें 250 मीटर दिया है और बी पच्चीस दिया है, तो इसमें हम भाग देंगे तो कितने बार में चला जाएगा, ये पच्चीस और 250 कट जाएगा कितने बार में, दस सेकेंड के। तो ये दस सेकेंड इसका राइट आंसर बनेगा। उम्मीद करती हूँ ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। तो इसमें हमने क्या किए, एक ट्रेन जा रही है और एक ट्रेन वापस आ रही है, तो ये 150 मीटर और ये 100 मीटर, तो इन दोनों को हम ऐड करेंगे तो 250 मीटर होगी। ओके, और आगे इसमें चौवन किलोमीटर घंटा और 36 किलोमीटर घंटा, तो इसमें हम क्या करेंगे, प्लस करेंगे, तो 90 इंटू पाँच बटा अठारह से इसमें क्या करेंगे, गुणा कर लेंगे, तो इसमें नब्बे कट जाएगा अठारह से पाँच बार में, पाँच इंटू पाँच करेंगे तो इसमें आ जाएगा पच्चीस सेकेंड। तो इसमें हम क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे दो सौ पचास बटे में पच्चीस, तो कितना आ जाएगा दस सेकेंड। ओके, तो इसमें वो दोनों एक दूसरे को कितने समय पार कर लेगी, दस सेकेंड में पार कर लेगी। ओके, तो जितने भी स्टूडेंट ऑल एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, समान लंबाई की दो ट्रेनें समानांतर पटरियों पर क्रमशः चौवन किलोमीटर घंटे की चाल और नब्बे किलोमीटर घंटे की गति से विपरीत दिशाओं में चल रही है। यदि वे एक दूसरे को 12 सेकंड में पार करती है तो प्रत्येक ट्रेन की लंबाई मीटर में ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन एसएससी जीडी 2023 में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो इसमें हम, मैं फिगर द्वारा आपको समझाऊंगी। तो देखिए इसमें ये एक लंबी रेलगाड़ी है, ट्रेन है, ओके, और एक ये वाली रेलगाड़ी है जो कि कितना है इसमें चौवन किलोमीटर के, तो यहाँ पर लिख देती हूँ चौवन किलोमीटर घंटा और ये नब्बे किलोमीटर घंटा है। ओके, तो इतना क्लियर हुआ। तो ये ट्रेन जा रही है और ये ट्रेन वापस आ रही है। ओके, तो ये जा रही है और ये वापस आ रही है, तो इसमें हम क्या मानेंगे, इसको एक्स मीटर और इसको भी एक्स मीटर मानेंगे। ओके, तो एक्स मीटर मानेंगे और एक्स मीटर दोनों को एक्स मीटर मानेंगे। तो इसमें ये जा रही है और ये आ रही है। ओके, तो इसमें एक दूसरे को 12 सेकंड में पार करेगी, तो ये एक दूसरे को क्या करेगी, 12 सेकंड में पार कर लेगी। ओके, तो दोनों एक दूसरे को पार करेगी, तो इसमें हम क्या करेंगे, चौवन और नब्बे, तो इन दोनों को हम क्या कर लेंगे, प्लस करेंगे तो इसमें कितना जाएगा, एक सौ चौवालीस इंटू, तो इसमें हम पाँच बटा अठारह से गुणा कर लेंगे। तो इसमें एक्स मीटर और एक्स मीटर दोनों का हम गुणा करेंगे, सॉरी प्लस करेंगे, तो इसमें दो एक्स बटे में बारह सेकेंड आ जाएगा। ओके, तो इसमें वैल्यू कैंसिल हो जाएगी, तो इसमें बारह कट जाएगा दो से छः बार में, और छः से अठारह कट जाएगा कितने बार में, तीन, और तीन से एक सौ चौवालीस कट जाएगा अड़तालीस बार में। ओके, तो इसमें हम क्या करेंगे, तो यहाँ पे देखिए अड़तालीस इंटू पाँच करेंगे, तो अड़तालीस इंटू पाँच करेंगे तो इसमें x का मान, x का मान क्या आ जाएगा इसमें, आठ पंचे चालीस, चालीस का शून्य, तो इसमें चार बचा, और आठ पंचे चालीस के हो जाएगा, और पाँच चौ बीस, बीस और चार कितना हो जाएगा इसमें, चौबीस के, तो दो सौ चालीस मीटर इसका राइट आंसर होगा। तो ऑप्शन में वी नंबर इसका राइट आंसर बन जाएगा। ओके, तो उम्मीद करती हूँ ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो फिर से समझाती हूँ। तो देखिए इसमें एग्ज़ाम में आपको इतना ही सॉल्व करना है। ओके, तो इसमें एग्ज़ाम में इतना ही सॉल्व करना है, इस फिगर द्वारा नहीं। तो इसमें मैंने आपको फिगर से समझाई हूँ, तो ये आपको नहीं करना है एग्ज़ाम में। एग्ज़ाम में बस इतना ही सॉल्व करना है। ओके, तो इसमें ये जारी है और ये वापस आ रही है, तो दोनों आ रही है और जा रही है, तो इसमें ये ट्रेन इसको पार करते हुए जाएगी। ओके, तो इसको हम एक्स मीटर मानेंगे और इसको एक्स मीटर मानेंगे। तो इसमें ये चौवन किलोमीटर घंटा और ये नब्बे किलोमीटर घंटा की चाल से है, और ये दोनों एक दूसरे को बारह सेकेंड में पार कर लेगी। ओके, तो दोनों एक दूसरे को बारह सेकेंड में पार करेगी। तो चौवन और नब्बे प्लस करेंगे तो एक सौ चौवालीस इंटू पाँच बटा अठारह से हम इसमें क्या कर लेंगे, गुणा कर लेंगे, और बराबर एक्स और एक्स प्लस करेंगे तो दो एक्स बटे में बारह सेकेंड।
तो इसमें वैल्यू कैंसिल हो जाएगी, बारह कट जाएगा दो से छः बार में और अठारह कट जाएगा छः से तीन बार में, एक सौ चवालीस कट जाएगा तीन से अड़तालीस बार में। तो इसमें अड़तालीस इंटू पाँच करेंगे तो इसमें कितना जाएगा एक्स का मान दो सौ चालीस मीटर। ओके, तो ये क्वेश्चन एसएससी जीडी 2023 में पूछा गया क्वेश्चन है, तो नोट कर लीजिए। उम्मीद करती हूँ सारे क्वेश्चन आप सभी को समझ में आ गए होंगे। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप सभी के पास वीडियो की नोटिफिकेशन समय-समय पर मिलती रहे। सो गाइस, आज की वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। तो ये रेलगाड़ी एवं समय, टाइम एंड ट्रेन का पार्ट फाइव का लास्ट चैप्टर था, तो ये लास्ट पार्ट था। तो पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री और पार्ट फोर, पार्ट फाइव मैंने आपको कवर करा दी हूँ। तो अगली नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर शुरू करेंगे। ओके, तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं से ही नेक्स्ट वीडियो में। Thank you. जय हिंद, जय भारत।